Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. देखो, हाल ही में आपने सुना होगा कि Indian Army को मिले हैं United Nations medal for their service in South Sudan. यहाँ पे आप देखोगे ये ट्वीट है by United Nations, take a bow the people of India, some 135 of your peacekeeping troops based in South Sudan serving in UNIMSS. ये इनके मिशन का नाम है South Sudan, United Nations mission in South Sudan. इनको मिले हैं UNMedals for their outstanding performance. ये देखिए, बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा प्राउड एक मोमेंट है भारत के लिए। ये यूएन के जो मेडल्स हैं they are very special, क्योंकि साउथ sudan एक बहुत ही ज़्यादा मुश्किल कंट्री है ड्यूटी करने के लिए। अगर आप यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि peace keeping South Sudan maximum ये होता हुआ कि एक जगह खड़े रहो बंदूक लेके और बस पीस कीपिंग मेंटेन करनी है, नहीं। साउथ sudan एक बहुत ही वायलेंट कंट्री है। आ, पिछले कुछ हफ्तों में यहाँ पर कई हेलीकॉप्टर्स को शूट डाउन कर लिया गया। इंटरनली सिविल वॉर की यहाँ पर सिचुएशन है। यूनाइटेड नेशंस ने बैन लगा रखा है सब कंट्रीज पर कि साउथ sudan को आप वेपन्स एक्सपोर्ट नहीं करोगे। और कई देश आज के समय जिन्होंने यूएन को ये कहा है कि हम अपने सोल्जर्स और जगह भेजेंगे मगर हम साउथ sudan में नहीं भेजेंगे। गिनती के कुछ ही देश हैं जिनके सोल्जर्स आज के समय सर्विस कर रहे हैं इन साउथ sudan, उनमें से एक है भारत। और यहाँ पे आप देखोगे ये इंडियन सोल्जर्स हैं, इनको सम्मानित किया गया है। और इंडियन सोल्जर्स के साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि श्रीलंकन सोल्जर्स को भी यहाँ पे सम्मानित किया गया है। यहाँ पे आप देखोगे टोटल 103 श्रीलंकन सोल्जर्स हैं, उन्हें भी यहाँ पे सम्मानित किया गया है। और ये पहली बार नहीं है india के लिए कि हमको ये सम्मान मिला है। इसके पहले आप अगर जाओ 2019 में, तो तब भी इंडियन सोल्जर्स के कंट्रीब्यूशन को देखते हुए यूएन ने यहाँ पर कई इंडियन पीस कीपर्स को ये मेडल दिए थे। आप जान के हैरान होंगे, मगर साउथ sudan में आज के समय 2300 से भी ज़्यादा इंडियन सोल्जर्स डिप्लॉयड हैं और बहुत टफ कंडीशंस में ये अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। नाउ पहली बात तो ये जान लो कि साउथ sudan है कहाँ पर। सो, यहाँ पे आप देखेंगे यह है एशिया का मैप और यह है हमारा प्यारा भारत। और यहाँ पे आप देखोगे ये है साउथ sudan. अफ्रीका का काफ़ी बार ये कहा जाता है saddest country, most poor country, और अजीब बात यह है कि ये दुनिया की सबसे न्यू कंट्री है। जी हाँ, साउथ sudan दुनिया का सबसे नया देश है, क्योंकि ये एक्चुअली टूट के आज़ाद हुआ था sudan से 2011 में। एक टाइम पर साउथ sudan और sudan एक ही कंट्री थे। उस वक्त जो ये कंबाइंड देश था ये लैंड मास के हिसाब से था अफ्रीका का सबसे बड़ा देश। मगर आज के समय साउथ sudan है एक अलग देश। आबादी है यहाँ पर एक करोड़ दस लाख के आसपास। कैपिटल है इस देश की जुबा। और इसको कंफ्यूज मत कर लेना कॉन्गो से। हाल ही में आपको याद होगा कुछ ही I think हफ्तों पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कि Indian Army कॉन्गो पहुंच चुकी है और कॉन्गो में एक बहुत बड़े वॉल्केनो का विस्फोट हुआ था। उस दौरान Indian Army के जो पीस कीपिंग ट्रूप्स हैं इन्होंने कई लोगों की जान बचाई। तो देखो कॉन्गो यहाँ पे आपको मिलेगा बिल्कुल साउथ sudan के पास। ये है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, जिसकी कैपिटल है किंशासा।
और यहाँ पे आप देखोगे ये है साउथ sudan, दोनों अलग कंट्रीज हैं, दोनों में अलग इश्यूज आए थे रिसेंटली। और यूनाइटेड नेशंस की जो पीस कीपिंग फोर्स है वहाँ पे भारत का बहुत बड़ा योगदान है। आज के समय यूएन के अंडर जो Indian Army के सोल्जर्स हैं ये पूरे अफ्रीका में और उसके अलावा और जगह भी डिप्लॉयड हैं and they are making our country proud. Now यहाँ पे आप पूछोगे जब india सेंड करता है अपने सोल्जर्स को यूनाइटेड नेशंस में तो ये लोग जब सर्विस करते हैं तो इनकी सैलरी कहाँ से आती है, भारत से या फिर यूएन से? तो इनकी सैलरी आती है यूनाइटेड नेशंस से। मगर यहाँ पे ये मत भूलना कि यूनाइटेड नेशंस को जो फंड इकट्ठा होता है वो दुनिया भर की कंट्रीज़ के डोनेशन से इकट्ठा होता है, जैसे कि india, यूएस, रशिया, जापान, दुनिया भर के जो देश है ये यहाँ पे कंट्रीब्यूट करते हैं अपनी इकोनॉमी, अपनी पॉपुलेशन के हिसाब से, और फिर जो फंड इकट्ठा करते हैं उसमें से कुछ पार्ट ये अपनी पीस कीपिंग फोर्स को भी देते हैं। ना sudan की वैसे अगर हम बात करें तो काफ़ी बार इसको कहा गया है most unhappy country in the world. Unhappy क्यों? आप सबको पता होगा कि एक रिपोर्ट आती है हर साल, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट। ये रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है? ये रिपोर्ट पब्लिश करता है यूनाइटेड नेशंस। अब इस रिपोर्ट में कई साल से 2010 से लेकर 2018 के आसपास आप अगर देखो तो जो मोस्ट अनहैप्पी कंट्री थी वो थी साउथ sudan. लगातार यहाँ पे ऑलमोस्ट इनका आप कह सकते हैं पेटेंट था कि हमको यहाँ पे दुनिया की मोस्ट अनहैप्पी कंट्री बनना है इस लिस्ट में। अभी रिसेंटली हमने देखा कि कुछ चेंजेस यहाँ पे आए हैं। अब फॉर एग्जांपल 2021 में जो लेटेस्ट इनकी रिपोर्ट आई है उसमें बताया गया कि दुनिया में सबसे ज़्यादा अनहैप्पी देश है अफगानिस्तान। india की बाय the way यहाँ पर रैंक थी 139। तो साउथ sudan बहुत ही लंबे समय से एक बहुत ही अनहैप्पी कंट्री था इन लिस्ट में। उसके अलावा यूएन के बाहर भी जब भी कोई लिस्ट निकलती थी, for example the Economist Intelligence Unit की एक रिपोर्ट आई थी 2018 में, वहां पे इन्होंने ये कहा कि साउथ sudan दुनिया की सबसे मिजरेबल कंट्री है, यहाँ पे रहना एक तरीके से श्राप ही है। और इवन आप अगर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को देखोगे तो साउथ sudan की रैंक है बहुत ख़राब 185, वर्स्ट रैंक यहाँ पे है 189 जो है नाइजर की। साउथ sudan यहाँ पे आप देख पाओगे ये है यहाँ पर। तो इन वेरी सिंपल वर्ड्स यहाँ पे लोगों की ज़िंदगी बहुत ख़राब है। करीब 80% जो पॉपुलेशन है ये जीती है पावर्टी में, और पावर्टी देखो अपने आप में चैलेंज होता है। उससे बड़ा चैलेंज होता है जब देश में अस्थिरता हो, बहुत सारे ग्रुप्स खड़े हो जाएं जो सरकार के अगेंस्ट वायलेंस करे, आपस में बहुत सारे ग्रुप्स बन जाएं, लोग रिलीजन के नाम पे एक दूसरे को मारे। तो साउथ sudan में पिछले कई सालों से, जब से इस देश को आज़ादी मिली है 2011 से, लगातार हम देख रहे हैं इंटर कम्युनल वायलेंस और कई लोग यहाँ पे मारे गए हैं। आप यही देख लो कि पिछले कई सालों में 23 लाख लोग साउथ sudan से भागे हैं। अब आप खुद सोच कर देखो कि एक देश जिसकी आबादी ही एक करोड़ ग्यारह लाख के आसपास है, वहां से 23 लाख लोग भाग जाए नेबरिंग कंट्रीज में सिर्फ जिंदगी बचाने के लिए, तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि यहाँ पे कितना वायलेंस होता है, कितना मुश्किल होता होगा यहाँ पर स्टेबिलिटी कायम कर पाना। तो इसलिए कहा जाता है कि पूरे अफ्रीका में सबसे ज़्यादा अनस्टेबल देश है साउथ sudan. अफ्रीका का सबसे बड़ा रेफ्यूजी क्राइसिस आपको मिलेगा साउथ sudan में, और दुनिया में ओवरऑल कहा जाता है कि थर्ड लार्जेस्ट रेफ्यूजी क्राइसिस है साउथ sudan का।
और सैड बात यह है कि ज़्यादातर जो यहाँ पे वायलेंस हुआ है उसके शिकार हुए हैं बच्चे और औरतें, और इसलिए ज़्यादातर जो रेफ्यूजीज आज के समय जो साउथ sudan को छोड़ के भाग रहे हैं वो बच्चे और औरतें ही हैं। तो ऐसे टाइम में किसी दूसरी कंट्री के सोल्जर्स यहाँ पर आएँ और पीस मेंटेन करके रखे, इंश्योर करे कि लोग एक दूसरे को मारना ना शुरू कर दे, वो लोग मैं कहूँगा यहाँ पे बस अपनी ड्यूटी नहीं कर रहे, इंसानियत के लिए बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। भारत के सोल्जर्स, श्रीलंका के सोल्जर्स, इवन पाकिस्तान के सोल्जर्स भी मैं यहाँ पे कहूँगा, हाल ही में रिपोर्ट आई थी कि पाकिस्तान का एक सैनिक यहाँ पे मारा भी गया था। इन सब कंट्रीज ने बहुत योगदान दिया है, ग्राउंड वर्क यहाँ पे बहुत किया है, इंश्योर किया है कि साउथ sudan में पिछले एक दो साल में वायलेंस कम हो, और इससे कुछ असर पड़ा भी है। 2020 में यहाँ पर सीज फायर हुआ था आपस के ग्रुप्स के बीच में और गवर्नमेंट के बीच में, तब से वायलेंस कुछ हद तक कम हुआ है। और इसलिए आज के समय आप देख रहे हैं कि यूएन कह रहा है कि india को प्राउड होना चाहिए अपनी आर्मी पर कि कई लोगों की यहाँ पर जान बचाई है। क्योंकि मैं आपको ये बता दूं, जो यूरोपीय देश है, यूएस है, ये लोग यूएन को कहते हैं कि हमसे डॉलर्स ले लो, पेमेंट ले लो, हम अपने सोल्जर्स को ऐसे इलाकों में नहीं भेजेंगे। यूएसए की आप अगर कंट्रीब्यूशन देखो सोल्जर्स की टू द यूएन, ये बहुत कम है कंपेयर टू india. तो आप यही समझ लो कि India, Sri Lanka, South Asian countries अगर हाथ खड़े कर दे और ये कहे कि हम भी साउथ sudan में नहीं जाएंगे, तो फिर तो देखिए इस देश का भगवान मालिक है, कंप्लीट केयस हो जाएगा यहाँ पर। सो उम्मीद करता हूँ यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि इंडियन सोल्जर्स को मेडल यहाँ पर क्यों मिले हैं और साउथ sudan एक इतनी डिफिकल्ट कंट्री क्यों है सर्विस करने के लिए। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ऐड कर दूं कि लाइफ में एक बार आप अगर प्रॉपरली प्रिपेयर करना चाहते हैं for UPSC civil services exam, तो आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे या फिर Unacademy की जो ऐप है डाउनलोड कर लो। यहाँ पे क्लिक करो अपने एग्जाम पे, for example UPSC civil services examination, और यहाँ पे करो गेट सब्सक्रिप्शन, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। जो प्लस कोर्स है इसमें आपको मिलेंगे live test, quiz, proper structure तरीके से पूरा सिलेबस आपका कवर होगा। प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी यहाँ पे आप कर पाओगे for just four thousand one twenty five rupees per month. मगर ये प्राइस ही पे मत करना, इस पर भी एडिशनल डिस्काउंट यहाँ पे आप लगा सकते हैं by using the code PD10, और प्राइसेस और ज़रा कम हो जाएंगे for just three thousand seven hundred and thirteen rupees. आप घर बैठ के या कहीं भी बारह महीने तक तैयारी कर सकते हैं फॉर UPSC CSE। और ये लेक्चर्स आप देख पाएंगे फ़ोन पे, टैबलेट पे, कंप्यूटर पे, wherever you want. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.